हाई फ्रेंड्स असलाम अलेकूं उमीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे और आप सब की दुआओं से हम सब एकदम ठीक है So guys I'm back with another new vlog. It's Sunday special breakfast that is Shabu Danevade. Hope so you all like it. और इस Sunday आप लोग आपके घर में ट्राइ जरूर करना and please do like, share, comment and subscribe my channel. चलो स्टार्ट करते है शाबू दाने वड़े बनाने के लिए जो इंग्रेंज शहिए वो है शाबू दाने जो एक रात पहले वाश करना है और उसका पानी नितर कर रख देना है 4 boiled potatoes, some roasted peanuts, coriander leaves, garlic, ginger and some green chili salt. सबसे पहले roasted peanut को mixer लगा लेंगे याद रखे इसको थोड़ा मोटा मोटा ही पिस लेना है जैसे मैंने पीसा है इस तरह के अब हम ये सारे हरे मसाले को मिकसर लगा लेंगे और फाइन पेस्ट कर लेंगे इस तरह ज्यादा पतला मत करना पानी दाल कर अब हम ये सब इंग्रियन शाबू दाने में दाल कर अच्छे से मिकस कर लेंगे और अब ऑईल गरम पे रख दीजिए और इसके छोटे छोटे रॉन शेप के टिक्या बना लीजिए जैसे मैं बना रही हूँ शायद अब ऑईल गरम हो चुका है अब हम एक एक करकर ये टिक्या तेल में दाल देंगे और अच्छे से डीप फ्राइ कर लेंगे याद रखना ग्यास का फ्लेम मेडियम रखना है और इस तरह गोल्डन कलर आने तक फ्राइ कीजिए हमारे शाबू दने के वड़े बन चुके हैं और देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं ना आप इस वड़ों को टेमेटो केचप या कोकोनेट चटनी के साथ सर्फ कर सकते हो फिर मिलते हैं एक न्यू ब्लोग के साथ तिल देन टेक केर अला आफीस आप झाल झाल